Hello friends, welcome back to our channel DrxMedihelp. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे vitamin E के 10 जादुई फ़ायदों के बारे में, जिसके बारे में आप नहीं जानते होंगे। दोस्तों, ये जो कैप्सूल्स है इसके ऊपर आपको यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें इस कैप्सूल्स को स्किन और हेयर के बारे में यूज करने के लिए बताया जाता है। लेकिन इसके अलावा ये और भी बहुत सारे इंडिकेशन होते हैं जिसमें यूज होता है और बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट देता है। तो दोस्तों, ये स्किन और हेयर के अलावा और किस किस काम में आता है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें, जिससे आपको इस vitamin E capsules के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस vitamin E capsules के बारे में कि ये क्या होता है। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, इसका पॉपुलर ब्रांड है evion, जिसके बारे में मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। तो ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर जो विटामिन ई होता है ये पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज रखता है। इसका काम होता है कि ये जो vitamin E capsules है ये आपके जो सेल्स होते हैं उन सेल्स को ये रिपेयर करने का काम करता है, उनको रिस्टोर करने का काम करता है तथा मरे हुए सेलों को ये रिवाइव करने का काम करता है, जिससे आपकी बॉडी में जो ऑर्गन्स हैं वो लंबे समय तक अपना फंक्शनिंग बेहतर तरीके से कर पाते हैं। अगर हिंदी में भी मैंने आपको समझाया, ये आप देख सकते हैं विटामिन ई में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जो कि एंटीऑक्सीडेंट ऐसे पदार्थ होते हैं जो आपकी कोशिकाओं यानी कि जो सेल्स होते हैं उनको मुक्त कणों के प्रभाव से बचा सकते हैं। मुक्त कण यानी कि फ्री रेडिकल्स जो कि हमारे शरीर में बनते हैं, फ्री रेडिकल्स जो कि हमारे ऑर्गन्स को डैमेज करने का काम करते हैं, हमारे सेल्स को डैमेज करने का काम करते हैं, उन मुक्त कणों से ये बचाने का काम करता है। और ये अणु जो फ्री रेडिकल्स होते हैं ये तब ज़्यादा बनते हैं जब हमारे शरीर में ये भोजन को तोड़ने का काम करते हैं, मेटाबॉलिज्म का काम करते हैं, या कोई तम्बाकू है या धुएं के विकिरण के संपर्क में आते हैं, तब ऐसी कंडीशन में ये हमारे जो फ्री रेडिकल्स हैं वो बॉडी में बनते हैं। तो ये उनको तोड़ने का या उनको रोकने का काम करती है। तो ये बेसिकली विटामिन ई का मोड ऑफ एक्शन है, ये इसका काम होता है। चलिए बात करते हैं इसके पॉपुलर ब्रांड के बारे में। तो आपको मार्केट में बड़ी इजीली evion 400 के नाम से कैप्सूल्स मिल जाएगा, जिसमें आपको विटामिन ई 400 mg देखने को मिलेगी और इसको टोकोफेरॉल एसीटेट के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, ये जो विटामिन ई है हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा एसेंशियल होती है और ये जो विटामिन ई है एक फैट सॉल्युबल विटामिन यानी कि वसा में घुलनशील होने वाली विटामिन्स होती है और इसकी कंपनी मर्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड है और इसकी जो करंट समय पर प्राइस है वो है सेवेंटी एट रुपीज़ के बीस कैप्सूल, यानी कि लगभग आपको ये चार रुपये का एक कैप्सूल पड़ जाता है। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए बात करते हैं इस विटामिन ई के दस जादुई फायदों के बारे में। तो दोस्तों एक एक करके हम आपको सभी दस फायदों के बारे में बताएंगे। तो सबसे पहला जो इसका बेनिफिट्स होता है वो होता है एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज। जैसा कि हमने आपको बताया कि ये जो विटामिन ई है ये प्रोटेक्ट करता है हमारे सेल्स को डैमेज होने से। उसके अलावा ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जो होता है उसको बचाता है फ्री रेडिकल्स से, यानी कि ये हमारी बॉडी में जो विषाक्त पदार्थ उत्पन्न होते हैं ये उनको डैमेज कर देता है, जिससे हमारे जो सेल्स होते हैं बॉडी के वो रिपेयर होते रहते हैं और उनमें किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है। तो विटामिन ई मुक्त कणों के कारण होने वाली कोशिका क्षति और ऑक्सीडेटिव यानी कि जो चिंता तनाव होता है, स्ट्रेस होता है, उससे बचाता है। और जो मेटाबॉलिज्म के दौरान हमारी बॉडी में जो फ्री रेडिकल्स उत्पन्न होते हैं ये उसको ख़त्म करता है, जिससे हम लंबे समय तक जवान बने रहते हैं और हमारे जो ऑर्गन्स होते हैं वो लंबे समय तक अपना काम बेहतर तरीके से कर पाते हैं। तो ये सबसे पहला इसका काम है एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ का। तो चलिए बात करते हैं अब हम इसके दूसरे फायदे के बारे में। तो ये आप देख सकते हैं इम्यून सिस्टम। दोस्तों ये जो विटामिन ई है ये हमारी बॉडी में alpha tocopherol antioxidants help boost the immune response. ये जो टोकोफेरॉल होता है जो कि विटामिन ई का ही दूसरा नाम है, ये बॉडी में हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, जिससे हमारी बॉडी में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो बढ़ जाती है, जिससे हमारी बॉडी में जल्दी जल्दी इन्फेक्शन नहीं होते हैं, हम बीमार नहीं जल्दी पड़ते हैं, हमको सर्दी जुकाम छींकें एलर्जी वगैरह जो हो जाती है वो जल्दी जल्दी नहीं होती है। फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं तीसरे जादुई फ़ायदे के बारे में, जो कि है स्किन हेल्थ के लिए। सभी जानते हैं ये विटामिन ई जो कैप्सूल्स है ये स्किन के लिए सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला प्रोडक्ट है। आप मार्केट में जितने भी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट देखेंगे जो कि स्किन के लिए बने हुए हैं उनमें आपको विटामिन ई कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएगा। तो ये आपकी स्किन को बेहतर बनाने का काम करता है। ये क्या काम करता है कि vitamin E helps maintain healthy skin, आपकी जो स्किन है उसको हेल्दी बनाने का काम करता है by protecting it from damage caused by free radicals. वही बात आ गई कि जो फ्री रेडिकल्स होते हैं उससे हमारी स्किन भी डैमेज होने लगती है, तो उस फ्री रेडिकल से बचाने का काम करता है, जिससे हमारी स्किन जो होती है वो हाइड्रेट बनी रह, हाइड्रेट नहीं होती, यानी कि रूखी त्वचा नहीं होती है, उसमें मॉइस्चर बना रहता है। तो दोस्तों ये स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। जिनकी त्वचा हमेशा रूखी रूखी रहती है या उनमें झुर्रियाँ आ गई हैं या उनकी जो फ्री रेडिकल्स की समस्या ज़्यादा है, तो ऐसी कंडीशन में आप इस विटामिन ई का कैप्सूल्स यूज़ करें, आपको ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। देन दोस्तों फोर्थ इंडिकेशंस की बात करें तो अगर किसी व्यक्ति को बाउंड हीलिंग की समस्या रहती है, यानी कि जिसको जख्म हो जाते हैं और जल्दी नहीं भरते हैं, तो अगर कोई इस कैप्सूल्स को लेता है तो ये आपका जो जख्म है उसको जल्दी से रिपेयर यानी कि जल्दी भरने का काम करता है। इसकी जो प्रोसेस होती है उसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता है, तो ये आपके बाउंड हीलिंग में भी मदद करता है। इस कंडीशन के लिए भी आप इस कैप्सूल्स का यूज कर सकते हैं। फिफ्थ इंडिकेशंस की बात करें तो फाइन लाइंस एंड रिंकल्स। दोस्तों जो भी महिलाएं हैं जिनके चेहरे पर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ पड़ने लगी हैं, रिंकल्स पड़ने लगे हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी ये जो विटामिन ई कैप्सूल्स है इसका यूज किया जाता है। ये vitamin E helps prevent fine lines and wrinkles by encouraging skin cells turnover and protective collagen from deteriorating. यानी कि ये स्किन के अंदर जो कोलेजन होता है ये उसकी मात्रा को बढ़ाता है, उसको नष्ट होने से रोकता है, जिससे आपकी स्किन जो होती है चेहरे की या पूरे बॉडी की कहीं की भी स्किन जो होती है वो डैमेज नहीं होती, उस पर झुर्रियाँ नहीं पड़ती हैं, रिंकल नहीं पड़ते हैं, तो इससे भी ये आपको प्रोटेक्ट करता है। आप देख सकते हैं विटामिन ई त्वचा कोशिकाओं के नवीनीकरण को बढ़ाता है, नवीनीकरण को बढ़ावा देकर और कोलेजन को खराब होने से बचाकर महीन रेखाएं यानी कि जो फाइन लाइंस होती हैं या झुर्रियाँ यानी कि रिंकल्स होते हैं उनको रोकने में मदद करता है। तो इस कंडीशन के लिए भी आप इस कैप्सूल्स का यूज कर सकते हैं। देन दोस्तों सिक्स इंडिकेशंस की बात करें तो जो व्यक्ति हार्ट डिजीज फैक्टर के शिकार हैं या उनको खतरा लगता है, कुछ सिम्टम्स दिखाई देते हैं, तो ऐसी कंडीशन में जो व्यक्ति विटामिन ई का इस्तेमाल करते हैं तो उनको ये बेनिफिशियल होता है। दोस्तों ये जो विटामिन ई कैप्सूल से रिड्यूसेस हार्ट अटैक, जिन व्यक्ति को हार्ट अटैक की समस्या है तो उस हार्ट अटैक के रिस्क को ये कवर करता है। इसके अलावा ट्राइग्लिसराइड जिन व्यक्तियों का बढ़ जाता है या कोलेस्ट्रॉल लेवल जो एलडीएल होता है वो बढ़ जाता है, तो ये उसको भी रिड्यूस करने का काम करता है। यानी कि जो व्यक्ति अगर रेगुलर इस विटामिन ई कैप्सूल्स का यूज करता है तो वो हार्ट से रिलेटेड जो भी परेशानियां होती हैं, बीपी है वो नॉर्मल रहता है, तो इन सभी समस्याओं से कवर कर सकता है। देन दोस्तों सेवेंथ इंडिकेशन जो कि है कॉग्निटिव फंक्शन, यानी कि याददाश्त में जिन व्यक्तियों की कमी आ जाती है, ये अक्सर जो बुजुर्ग हो जाते हैं या ओल्ड एज के जो पेशेंट होते हैं उनमें देखने को मिलता है। इसे हम बोलते हैं अल्जाइमर डिजीज़, जिसमें क्या होता है कि याददाश्त में कमी आ जाती है, लोग जो चीज़ों को भूलना शुरू कर देते हैं, उन्हें याद नहीं रहता है, तो ये उस कॉग्निटिव फंक्शन को इम्प्रूव करने का काम करती है, जिससे लोगों की जो याददाश्त होती है वो बेहतर होती है, ब्रेन की जो फंक्शनिंग होती है वो इम्प्रूव होती है। देन दोस्तों एट्थ इंडिकेशन जो कि है महिलाओं के लिए, डिसमेनोरिया एक समस्या होती है। इसमें क्या होता है कि डिसमेनोरिया के दौरान महिलाओं में जब पीरियड होते हैं तो उस दौरान बहुत ज़्यादा दर्द होता है, पेट में बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स उठते हैं। तो देखा गया है कि अगर कोई महिला इस विटामिन ई कैप्सूल्स का रेगुलर यूज़ करती है तो उसको ये जो डिसमेनोरिया की प्रॉब्लम है उसमें राहत मिल जाती है। तो आप ऐसी कंडीशन में भी जिन महिलाओं को क्रैम्प्स होते हैं, डिसमेनोरिया की समस्या है, तो वो यूज इस कैप्सूल्स को कर सकती हैं। फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं नाइन्थ इंडिकेशंस के बारे में, जो कि है नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर, यानी कि जो व्यक्ति अल्कोहल का सेवन नहीं करते हैं, कोई भी ड्रिंकिंग नहीं करते हैं, उसके बावजूद उनका जो लीवर है वो फैटी हो गया है, तो इसको हम बोलते हैं नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर्स। तो the accumulation of liver fat in people who drink little, या थोड़ा कम ड्रिंक करते हैं या बिल्कुल भी नहीं करते हैं, उस कंडीशन को कहते हैं। The cause of non alcohol fatty liver disease N A F L D is unknown risk factor including obesity. तो ये समस्या हो जाती है, जैसे कि ओबेसिटी अगर किसी व्यक्ति को, यानी कि मोटापा ज़्यादा है, तब ये समस्या हो जाती है, गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम रहती है, बाईपास कोई सर्जरी हुई है, या high cholesterol and type two diabetes, type two diabetes हुई है, तो ऐसी कंडीशन में ये फैटी लीवर की समस्या होती है। तो ऐसी कंडीशन में अगर कोई व्यक्ति विटामिन ई कैप्सूल्स का यूज करता है तो ये समस्या भी उसकी खत्म हो जाती है। चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं हम लास्ट इंडिकेशंस के बारे में, जो कि है egg ageing and sperm count increase. जी हाँ दोस्तों, ये विटामिन ई कैप्सूल्स जिन व्यक्तियों के स्पर्म काउंट में कमी आ गई है, increase sperm motility, sperm morphology, तो ये उसके एग जो अंडे होते हैं उनको बनाने का काम करता है। इसके अलावा स्पर्म काउंट को बढ़ाने का काम करता है, ये उसकी मोटिलिटी, शेप एंड साइज को बढ़ाता है, उसकी गति को बढ़ाने का काम करता है, यानी कि ये इनफर्टिलिटी की समस्या में भी यूज किया जाता है, डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। तो आप इस कंडीशन में भी इस विटामिन ई कैप्सूल्स का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों सिर्फ ये स्किन और हेयर के यूज में नहीं है, ये आपने समझ लिया कि ये दस इंडिकेशंस में यूज होता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे इंडिकेशन हैं जिसमें इस विटामिन ई कैप्सूल्स का यूज किया जाता है। दोस्तों चलिए ये तो आपने जाना कि विटामिन ई कैप्सूल्स के क्या-क्या फायदे होते हैं, इसको किस-किस इंडिकेशन में यूज किया जाता है। लेकिन दोस्तों अगर कोई व्यक्ति है जो कि विटामिन ई कैप्सूल्स नहीं करना चाहता है और वो चाहता है कि नेचुरल सोर्स से मैं विटामिन ई को पूरा करना चाहता हूं। तो कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं जिनमें विटामिन ई भरपूर मात्रा में पाया जाता है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों ये कुछ लिस्ट है जो कि मैंने आपको इसमें दिखाया है कि विटामिन ई सबसे ज़्यादा इन चीज़ों में पाया जाता है। तो सबसे पहला है जो कि है व्हीट जर्म ऑयल, ये आप देख सकते हैं, इसका आप यूज कर सकते हैं। एक बड़ी चम्मच आप इसको दिन में एक बार ले सकते हैं, इससे आपको भरपूर मात्रा में विटामिन ई मिलेगा। इसके अलावा रोस्टेड सनफ्लावर सीड्स, यानी कि ये आप सनफ्लावर के सीड्स होते हैं उनको रोस्टेड करके ले सकते हैं, इससे आपको विटामिन ई भरपूर मात्रा में मिलता है। इसके अलावा रोस्टेड आलमंड्स, यानी कि जो बादाम होते हैं उनको भी आप रोस्ट करके ले सकते हैं। देन स्पिंच, यानी कि पालक, अगर आप चाहें तो पालक ले सकते हैं, इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन ई होता है। एक बॉइल्ड ब्रोकली, जो ब्रोकली होती है इसको आप उबाल कर ले सकते हैं। इसके अलावा फ्रूट्स की बात करें तो आप कीवी ले सकते हैं, मैंगो ले सकते हैं, इन दोनों में भी बहुत ज़्यादा विटामिन ई पाया जाता है। देन दोस्तों वेजिटेबल्स की बात करें तो दूसरा है टोमेटो। टोमेटो दोस्तों ये आपका लाइकोपीन, इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होता है और इसके अंदर विटामिन ई भी, ये दोनों चीज़ों का बहुत अच्छा स्रोत है। तो आप इनमें से देख सकते हैं जो आपको यूज़ करना है आप उसका यूज़ करें अगर आप कैप्सूल्स नहीं खाना चाहते हैं तो। दोस्तों चलिए बात करते हैं अब हम इसकी डोजेस के बारे में कि ये जो विटामिन ई कैप्सूल्स है हमने इसके फ़ायदे जाने, लेकिन इसकी डोजेस क्या होती है, इसकी राइट डोज क्या होती है और इसको कितना लेना होता है। तो दोस्तों इसकी जो डोज होती है वो होती है वन कैप्सूल्स ओडी, यानी कि आपको दिन में एक कैप्सूल्स एक बार लेना होता है खाना खाने के बाद। और दोस्तों अगर कोई महिला जो कि प्रेग्नेंट है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है जो कि अपने बच्चे को स्तनपान करा रही है, तो फिर उसको अपने डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग इसको यूज करना चाहिए। और दोस्तों अगर मैं बात करूं कि एक एडल्ट को पर डे विटामिन ई की कितनी रिक्वायरमेंट होती है, तो इसकी पंद्रह एम जी पर डे इसकी रिक्वायरमेंट होती है, इतना व्यक्ति को लेना चाहिए होता है। तो, तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों एक और ऐसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।